हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, Punjab state power corporation limited यानी PSPCL में आईटीआई के इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन ट्रेड वाले स्टूडेंट्स के लिए 1500 पदों की एक बड़ी अप्रेंटिस की भर्ती निकाली गई है और आज की इस वीडियो में इसी अप्रेंटिस की भर्ती की समस्त जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। अगर बात करें इस वैकेंसी के नोटिफिकेशन की तो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, जिसे आप हमारे TELEGRAM से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों, इस वैकेंसी में आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा, जिसकी डेट 27 फर, फरवरी से इसका फॉर्म स्टार्ट होने वाला है और 27 मार्च इसके लिए अंतिम तिथि रखी गई है। अगर बात करें इस वैकेंसी में निकाली गई पोस्ट की तो आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज इसमें पोस्टें निकाली गई है। जनरल वालों के लिए 904 पोस्टें हैं, शेड्यूल कास्ट के लिए 371 पोस्टें हैं, बैकवर्ड क्लास के लिए 148 और फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए 77 पोस्टें, कुल मिला के 1500 पोस्टों का ये कि ये अप्रेंटिस की वैकेंसी निकली हुई है। इसमें केवल पंजाब राज्य के कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं और इसमें अप्लाई करने के लिए जो पंजाब का आपका मूल निवासी प्रमाण पत्र है वो 1 जनवरी 2023 के बाद का आपका बना हुआ होना चाहिए। तो पंजाब वाले कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने आईटीआई इलेक्ट्रीशियन वायरमैन में की हुई है, ये काफ़ी अच्छी अप्रेंटिस की वैकेंसी के लिए मौका है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी आईटीआई वायरमैन और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में होनी चाहिए। आपकी आईटीआई एनसीवीटी या एससीवीटी किसी से भी अगर आपने की हुई है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने से पहले आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाना चाहिए, जो कि लास्ट डेट से पहले जो अप्लाई करने की लास्ट डेट रखी गई है उससे पहले आपका रिजल्ट आ गया हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, स्टाइपेंड की अगर बात करें, जो महीने में आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा वो सत्तर सौ रुपये प्रति माह का स्टाइपेंड यहाँ पर निर्धारित किया गया है और यही आपको प्रति माह दिया जाएगा। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको पंजाबी आना जरूरी है और 10वीं कक्षा में आपका पंजाबी विषय भी होना जरूरी मांगा गया है। एज लिमिट की अगर बात करी जाए तो मिनिमम 18 वर्ष के कैंडिडेट जिनकी आयु 1 फरवरी 2023 को 18 वर्ष पूरी हो चुकी है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसमें सिलेक्शन के लिए आपका एक एग्जाम होने वाला है। एग्जाम का जो प्रोसीजर है वो पूरी तरीके से ऑनलाइन रहेगा और जो एग्जाम की लैंग्वेज है वो इंग्लिश और पंजाबी दोनों में एग्जाम का आपका पेपर आएगा। जो ऑनलाइन एग्जाम पेपर होगा वो इसमें आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे जो टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, इसमें जो आपकी ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चन है वो 70 क्वेश्चन आएंगे जो वायरमैन और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से संबंधित होंगे। 20 क्वेश्चन आपके पंजाबी ग्रामर के होंगे और 10 नॉलेज आपके जनरल नॉलेज के मांगे गए हैं। कुल 100 क्वेश्चन का यहाँ पर आपका पेपर होने वाला है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे 20% रखे गए हैं, यानी कि आपको क्वालिफाई होने के लिए मिनिमम 20% तो होना जरूरी है। प्रत्येक क्वेश्चन का आपको एक मार्क मिलेगा, यानी 100 मार्क्स के 100 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं। इसमें आपकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा मौका है आपके लिए। आगे बता आगे बात करते हैं, ये जो एग्जाम, ये जो ऑनलाइन टेस्ट होगा, इसके जो सेंटर की इंफॉर्मेशन है ये आपको जो आपका एडमिट कार्ड है जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर आपकी ईमेल आईडी पर आपको मिलेगा, वहीं पर आपको इसकी सूचना दे दी जाएगी। साथ ही इसमें जो एग्जाम होगा, एग्जाम का जो सिलेबस है वो आपका जो ट्रेड वाले जो क्वेश्चन है वो आपके आईटीआई के में जो क्वेश्चन चलते थे, आईटीआई का जो सिलेबस है उसी के अनुसार आपके क्वेश्चन आएंगे। इस एग्जाम को क्लियर कर लेने के बाद आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे और फाइनली आपकी मेरिट पब्लिश कर दी जाएगी। ठीक है, इसमें अप्लाई करने से पहले आपको अप्रेंटिस इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन किया करना होगा। अगर आपने अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप हमारी आई बटन पर वीडियो देखकर अपना रजिस्ट्रेशन अप्रेंटिस पोर्टल पर कर सकते हैं, जो कि आपको मालूम होगा किसी भी अप्रेंटिस की वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए ज़रूरी है। आगे बात करते हैं अप्रेंटिस की ट्रेनिंग के लिए क्या आपको कितने समय तक मौका मिलेगा। तो यहाँ बताया गया कि एक वर्ष तक आपको अप्रेंटिस करने का यहाँ पर मौका दिया जाएगा। अप्रेंटिस की ट्रेनिंग आपकी एक वर्ष की रहेगी और इसी दौरान आपको सत्तर सौ रुपये प्रति माह का वेतन दिया जाएगा, स्टाइपेंड दिया जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन की फीस देख लेते हैं। जनरल वाले के लिए चार सौ बीस रुपये, एस सी कैंडिडेट्स के लिए दो सौ अस्सी रुपये, बैकवर्ड क्लास के लिए चार सौ बीस रुपये और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स के लिए दो सौ अस्सी रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फीस, फॉर्म की फीस लगने वाली है। ठीक है, आगे देख लेते हैं। एक कैंडिडेट एक बार ही फॉर्म भर सकता है, उसको दोबारा फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं होगी। अगर दोबारा फॉर्म भरता है तो उसका फॉर्म में प्रॉब्लम आ सकती है, फॉर्म रिजेक्ट किया जा सकता है। ठीक है, जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपकी ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा, तो आपकी ईमेल आईडी ऑफिशियल वेबसाइट के साथ आप चेक करते रहें। मैं आपको बता दूं, इस वैकेंसी में आपको जो फॉर्म अप्लाई करना है उसका लिंक यहाँ पर दिया हुआ है। इस ये लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, जहां से आप क्लिक करके सीधा इस ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएंगे और अपना फॉर्म भर सकते हैं। इस पर जाने के बाद आप देखेंगे कि जो लिंक इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फॉर्म भरने के इंस्ट्रक्शन है वो पढ़ने को मिल जाएंगे। मैं आपको बेसिकली बता देता हूँ। सबसे पहले आपको नीचे की ओर आना है, यहाँ पर चेक बॉक्स पर आपको चेक करना है और सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन करना है। क्लिक टू रजिस्टर का एक ऑप्शन है, एज ए न्यू यूजर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और यहाँ पर आपको आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर डालकर आपका पासवर्ड जनरेट करना पड़ेगा। इसके बाद आपको आपका पासवर्ड दोबारा से डालना है, आधार कार्ड डालना है और आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको दोबारा से लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, क्लिक टू चेकबॉक्स पर क्लिक करके क्लिक टू लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद अपना फॉर्म फिलअप कर लेना है। बहुत बेसिक सी डिटेल्स यहाँ पर मांगी जाएगी और इस तरीके से अपना फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, ये जो वैकेंसी है, उम्मीद है कि इसकी जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दे। साथ ही अदर वैकेंसीज भी आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए निकली हुई है, जिसमें आपको बता देता हूँ भारत डायनेमिक्स में वैकेंसी निकली हुई है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिस निकली हुई है, बीएफ बीवीएफसी में वैकेंसी निकली हुई है। सारी जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। साथ ही इन वैकेंसी की वीडियो देख के आप इनमें जरूर अप्लाई कर दें। साथ ही हमें TELEGRAM पे भी ज्वाइन करें और इंस्टा पे भी हमें फॉलो करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.